Good evening class, welcome you all once again. Today I am here again with a new topic Panchayati Raj. Uh, इससे पहले आपको मैंने डेमोक्रेसी के बारे में बताया था कि डेमोक्रेसी क्या होती है या डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट क्या होती हैं और उससे पहले मैंने आपको बताया था कि गवर्नमेंट क्या होती हैं। आज बच्चों मैं आपको बताऊँगा कि Panchayati Raj क्या है। सबसे पहले आपने सुना होगा कि India is a union of states, यानी कि भारत राज्यों का एक संघ है और यहाँ पर एक संघीय सरकार होती है। ठीक है, इसके साथ ही हम पढ़ते हैं हमारे संविधान की विशेषता या हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की जो की जो फीचर्स हैं उनमें से एक है फेडरलिज्म। इसको हम बोलते हैं संघवाद। संघवाद या फेडरलिज्म, फेडरलिज्म क्या होता है कि फेडरलिज्म का मतलब ही होता है कि existence of government in different levels, किसी देश में विभिन्न स्तरों की सरकारों का होना ही फेडरलिज्म कहलाता है। ठीक है, तो इसी तरीके से हमारे देश में भी फेडरलिज्म यानी कि संघवाद विशेषता बनाया गया है हमारे संविधान में। तो हमारे संविधान में आपने देखा होगा कि लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट्स हैं, यानी कि विभिन्न स्तरों की सरकारें भारत में हैं, होती हैं। एक तो यूनियन गवर्नमेंट बोलते हैं या आप सेंट्रल गवर्नमेंट बोलते हैं, केंद्र सरकार। अगर आप हम इसकी हम एग्जीक्यूटिव और जो हमारी जो हमारे गवर्नमेंट के मेन ऑर्गन्स होते हैं ना, तीन जो भाग हैं, उनमें हम अगर देखेंगे तो लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशरी अगर हम देखते हैं तो उस हिसाब से अगर आप देखेंगे यहाँ पर लेजिस्लेचर के हिसाब से तो सेंट्रल में आप देखते हैं प्राइम मिनिस्टर, प्रधानमंत्री, ठीक है, जो सरकार के मुखिया होते हैं। स्टेट में आप देखते हैं मुख्यमंत्री सरकार के मुखिया होते हैं। इसी तरीके से हमारी तीसरी जो स्तर की सरकार होती है, पहले स्तर की हमारी यूनियन गवर्नमेंट होगी, सेंट्रल गवर्नमेंट, दूसरा स्तर हमारा स्टेट गवर्नमेंट का, और तीसरा स्तर हमारा हो गया पंचायत का, Panchayati Raj. इसी को हम बोलते हैं Panchayati Raj, यानी कि तीसरे स्तर की सरकार, या इनको हम बोलते हैं लोकल गवर्नमेंट, या हिंदी में आप बोलते हैं स्थानीय सरकार। तो ये हमारी पंचायत लेवल की गवर्नमेंट्स होती हैं। ये इनके भी तीन स्तर हैं। मैं इसको आपको आगे और भी बताऊंगा, इसी के साथ इस टॉपिक के साथ अगले वीडियोज में बताऊंगा <clears throat> कि हमारी पंचायत जो Panchayati Raj है इसमें किस लेवल की गवर्नमेंट होती है। आज हम पढ़ेंगे इसमें ग्राम पंचायत। ठीक है, तो इसमें ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत और जिला पंचायत होती हैं, यानी कि हम Panchayati Raj के स्तर की बात करेंगे तो हम तीसरे स्तर की बात कर रहे हैं आज सरकार के Panchayati Raj, जो कि हमारे, हम अपने गाँव से लेकर के चलेंगे, जिसको हम बोलेंगे ग्राम पंचायत। तो सबसे पहले बच्चों, हमें जानना ज़रूरी है कि what is Gram Sabha and what is Gram Panchayat, यानी ग्राम सभा और ग्राम पंचायत क्या है। तो ग्राम सभा क्या होती है? हम सभी लोग आप गाँव से परिचित हैं and most of the students belong to villages, ठीक है। तो हर कोई आज गाँव से बिलोंग करता है। तो आप देखते होंगे कि आपके गाँव में जितने भी लोग रहते हैं और जो 18 साल से ऊपर की आयु के हैं और जो वोट दे सकते हैं, उनको इस ग्राम सभा का सदस्य माना जाता है। तो इसलिए हम ग्राम सभा को बोल देते हैं कि meeting of all adults, adults मतलब अबव 18 ईयर्स, 18 साल से ऊपर। तो what is ग्राम सभा, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है तो आप लिखेंगे meeting of all adults who live in the area covered by a panchayat, ठीक है। Who live in the area, जो उस क्षेत्र में या उस गाँव में रहते हैं, कवर्ड बाय अ पंचायत, जो कि पंचायत से, पंचायत के अंदर आते हैं, यानी कि ग्राम पंचायत के अंदर आते हैं। कहने का मतलब है कि हमारे पहाड़ों पर यूजुअली होता क्या है, आप देखते होंगे कि एक गाँव एक ग्राम सभा होता है, ठीक है, या पूरी पंचायत, आप जिसे आप देखते हैं पंचायतों में आपके गाँव का जो ग्राम प्रधान होगा वो ग्राम पंचायत का मुखिया होता है, ठीक है। और उस गाँव में रहने वाले जितने भी लोग हैं जो 18 साल से ऊपर के हैं, उनको हम बोल देते हैं ग्राम सभा के मेंबर्स, ठीक है, यानी कि ग्राम सभा। तो ग्राम सभा क्या होगी, जैसे कोई भी गाँव के अंदर रहने वाला कोई भी व्यक्ति जिसकी उम्र 18 साल से ऊपर है और जो वोट दे सकता है, उसको हम बोल देंगे उनके मीटिंग को, यानी कि वो जब यहाँ पर बैठेंगे मीटिंग करेंगे तो उसको बोल देंगे हम आज ग्राम सभा की बैठक है, ठीक है। ग्राम सभा की बैठक मतलब गाँव के सभी वयस्क लोगों की मीटिंग, ठीक है। इनका काम क्या होता है, ये गाँव के वार्ड मेंबर्स को चुनते हैं। वार्ड मेंबर्स क्या होते हैं आप जानते होंगे, पंच जिनको बोलते हैं, हमारे गाँव में उनको पंच बोला जाता है। आप इसके लिए आप अपने घर में दादा दादी या मम्मी पापा से भी आप पूछ सकते हैं, ठीक है। तो आपको बहुत आसानी से आएगा, इंटरेस्टिंग आपको लगेगा। एंड पंचायत प्रेसिडेंट, और किसको चुनते हैं, यही ग्राम सभा के मेंबर्स। यही ग्राम सभा किसको चुनती है, पंचायत के प्रेसिडेंट को, जिसको आप गाँव का ग्राम प्रधान कहते हैं, ठीक है। अब हम दूसरी तरफ चलते हैं, that is ग्राम पंचायत या विलेज पंचायत। ग्राम पंचायत या विलेज पंचायत क्या होती है, तो सबसे पहले आप देख रहे होंगे ग्राम सभा इलेक्ट्स वार्ड मेंबर्स। मैंने आपको बताया ग्राम सभा क्या किसका चुनाव करती है, वार्ड मेंबर्स का चुनाव करती है, पंचों का चुनाव करती है, साथ ही ग्राम प्रधान का चुनाव करती है, जिसको हम पंचायत का प्रेसिडेंट बोल रहे हैं, ठीक है। इसका चुनाव कौन कर रहा है, गाँव के ग्राम प्रधान और उसके साथ सात आठ या जितने भी होंगे उस गाँव के हिसाब से मेंबर्स होते हैं, पंच होते हैं, उनका चुनाव कौन करता है, उनका चुनाव ग्राम सभा करती है, ठीक है। फिर क्या होता है ग्राम पंचायत में क्या हो गया, तो अब हमने चुने कौन, द वार्ड पंच, जो हमारे वार्ड के पंच हैं, एंड पंचायत प्रेसिडेंट, या और साथ में जो ग्राम प्रधान है, that form, form मतलब बनाता है, क्या बनाता है ये, विलेज पंचायत, गाँव की पंचायत को बनाता है। यानी कि विलेज पंचायत किससे मिलकर बनी है, गाँव के ग्राम प्रधान और पंचों को लेकर के बनी है। और इनको चुनाव, इनका चुनाव कौन कर रहा है, इनका चुनाव कर रहे हैं ग्राम सभा के मेंबर्स, ठीक है, जो 18 साल से ऊपर की आयु के हैं। तो ये तो हमारा क्लियर हो गया, दो क्वेश्चन आपके क्लियर हो गए कि what is Gram Sabha and what is Gram Panchayat. या तीसरा क्वेश्चन इसमें और हम बना सकते हैं, what is the difference between Gram Sabha and Gram Panchayat. तो ये आपको क्लियरली आ गया होगा और आप इसको अपने घर पर डिस्कशन करेंगे तो आपको बहुत अच्छे से ये चीज़ समझ में आएगा और इसको आपके मम्मी पापा भी बता सकते हैं, ठीक है। अब देखते हैं हम रोल ऑफ विलेज पंचायत, यानी कि वर्क ऑफ विलेज पंचायत, ग्राम पंचायत का क्या काम होता है। तो सबसे पहले ग्राम पंचायत काम क्या होता है कि डेवलपमेंट प्रोग्राम्स, जितने भी गाँव के अंदर विकास कार्य होंगे वो सारे काम किसके होंगे, विलेज पंचायत के होंगे, ठीक है। तो अब मैं देखता हूँ पहला आपको क्या क्या काम है ग्राम पंचायत का। पहला काम क्या है, the construction and maintenance of water sources, यानी कि पाइपलाइन बनाना, यानी कि सोर्सेज कहने का मतलब ये है ना, पाइपलाइन गाँव में आती है तो ग्राम पंचायत ही उसका काम देखती है। उनका निर्माण करना, मेंटेनेंस करना, जो टूट फूट हुई है उनकी मरम्मत करना, वाटर सोर्सेज मतलब पानी के जो स्रोत हैं। <clears throat> साथ में सड़कों का देखभाल करना, उनको बनाना, उनकी मेंटेनेंस करना, उनकी मरम्मत करना, ड्रेनेज मतलब नालियों की व्यवस्था करना, नालियों को सही तरीके से काम करना, स्कूल की बिल्डिंग बनवाना और अन्य तरीके के जो भी काम हैं, कॉमन प्रॉपर्टीज मतलब जो सभी लोगों के काम में आ सकें ऐसे रिसोर्सेज को का मेंटेनेंस करना या उनको बनाना, ठीक है। दूसरा, इसके अलावा और ग्राम पंचायत का काम क्या होता है, levying and collecting local taxes, यानी कि छोटे मोटे टैक्स जो गाँव के स्तर के होते हैं उन टैक्सों को भी वसूल करना, ठीक है। तीसरा हो गया एग्जीक्यूटिंग गवर्नमेंट स्कीम्स, सरकार की योजनाओं को एग्जीक्यूट करना। एग्जीक्यूट का मतलब है <clears throat> implement करना, लागू करना, रिलेटेड टू जनरेटिंग एम्प्लॉयमेंट, जिससे एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो, यानी कि रोजगार की व्यवस्था हो इन the village. आप देख रहे होंगे गाँव में आजकल मनरेगा का काम चल रहा है, तो मनरेगा की सरकार की स्कीम है जिसको कौन एग्जीक्यूट कर रहा है, ग्राम पंचायत एग्जीक्यूट करती है, ठीक है। तो ये तो था हमारा Panchayati Raj के बारे में। आज हमने देखा ग्राम पंचायत क्या है, ग्राम सभा क्या है, and what is the role of village panchayat या what are the works of village panchayat. और अगले वीडियो में फिर मैं आपके लिए इसी Panchayati Raj पर हम अब दूसरे स्तर पर चलेंगे जो कि होगा क्षेत्र panchayat. Okay, thank you, thank you very much.